सक्सेस की सबसे अच्छी बात यह होती है कि वो मेहनत करने वालों पर फिदा होती है। तो आप भी अपने जीवन में अगर संघर्ष कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं तो लगे रहें, एक ना एक दिन सक्सेस आपके ज़रूर होगी। तो इसी के साथ मैं सुमित एक बार फिर आप सबका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर। तो आज मैं आपके सामने D S S B D S S B P G T political science का पेपर लेके आया हूँ। तो इसको आज हम देखेंगे ये पेपर कैसा था और P G T political science का पेपर होने वाले हैं तो इसके लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी हो सकता है, तो इसको आज हम देखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं इसको। तो इसके अंदर पहला ही क्वेश्चन था, निम्नलिखित में से किसने कहा कि राजा को विद्रोह के नेताओं के खिलाफ कार्रवाई शुरू करनी चाहिए क्योंकि वह वही नेता हैं जो विद्रोह का नेतृत्व प्रदान करते हैं। किसी भी हालात में उसे लोगों की भीड़ के खिलाफ बल प्रयोग नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे व्याप्त रक्तपात हो सकता है। तो ये कोटेशन बेस्ड क्वेश्चन था। तो ये कोटेशन सिंपल सी कही थी मैकियावेली ने, ओ माफ़ कीजिए कौटिल्य ने। कौटिल्य ने एक कोटेशन कही थी कि राजा को विद्रोह के नेताओं के खिलाफ कार्रवाई शुरू करनी चाहिए, अगर वो ऐसा नहीं करते हैं तो जो विद्रोह के नेता हैं वो बल प्रयोग से रक्तपात कर सकते हैं। तो ये कोटेशन जुड़ी हुई थी कौटिल्य के साथ। सेकंड क्वेश्चन था इसके अंदर, ये असर्शन और रीजनिंग से संबंधित था। कैरेट एंड स्टिक की नीति एक दोहरी नीति थी जिसका उद्देश्य विपक्ष में उदारवादी और चरमपंथी तत्वों के बीच एक कील चलाना था। तो ये कैरेट और स्टिक की नीति का जो संबंध है वो उदारवाद और चरमपंथी जो लोग थे उनको एक एक सूत्र में बांधने का कार्य करना था। सरकार नरमपंथियों को पुरस्कार और रियायतें दे सकती थी, लेकिन साथ ही वह चरमपंथियों के खिलाफ अपने सैन्य अभियान को जारी रख सकती थी। तो ये दोनों सही था, तो लेकिन इसकी व्याख्या ये नहीं कर रहा था, तो इसका सेकंड ऑप्शन सही था। ये मैचिंग से रिलेटेड क्वेश्चन था, तो आइए इसको मैच कर लेते हैं। तो ये an essay concerning human understanding, ये पुस्तक आप जानती हैं बहुत फेमस पुस्तक है। ये जॉन लॉक के साथ जुड़ी हुई है बुक, बुक लेवियाथन जुड़ी हुई है हॉब्स के साथ, और discourse on the first ten books of Titus Livius, तो ये जुड़ी हुई है, ये बुक जुड़ी हुई है, ये बुक जुड़ी हुई है मैकियावेली के साथ, और पॉलिटिक्स जुड़ी हुई है अरिस्टोटल के साथ। तो इस प्रकार से इसका मेल था, इसका सेकंड ऑप्शन सही था। तो आप देख सकते हैं ये सभी पुस्तकें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप लिख लें कॉपी के अंदर, क्योंकि ये मैचिंग से रिलेटेड ऐसे क्वेश्चन आते ही एग्जाम के अंदर। थर्ड क्वेश्चन था, जॉन लॉक के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी प्राकृतिक अवस्था में होने वाली असुविधा के असुविधा में से एक नहीं है। तो जॉन लॉक ने जो बताया था कि उसमें से क्या असुविधा नहीं है, तो इनकी जो असुविधा की स्थिति नहीं थी वो थी लगातार युद्ध की स्थिति। ये एक असुविधा की स्थिति नहीं थी, तो इसमें नहीं पूछा था, तो इसका फोर्थ ऑप्शन सही था। फिफ्थ क्वेश्चन था, निम्नलिखित में से किसने निबंध लिखा कि पुरुषों में असमानता की उत्पत्ति क्या है और क्या यह प्रकृति कानून द्वारा अधिकृत है। तो ये कोटेशन बेस्ड क्वेश्चन था कि किसने कहा है कि पुरुषों में जो असमानता की उत्पत्ति है क्या है और यह प्रकृतिक कानून द्वारा अधिकृत है। What is the origin of inequality among man and it's authorised by natural law. तो ये किसने कहा है, तो ये जै, जीन जैक रूसो ने ये बात कही थी। तो इसका रूसो कोटेशन बेस्ड क्वेश्चन था, इसको आप लिख लें, क्या आप रिपीट कर जाएं एग्जाम के अंदर ऐसे क्वेश्चन। तो इसका जो आंसर सही था वो रूसो सही था।
छठा क्वेश्चन था, रूसो की सामान्य इच्छा जनरल विल का जो उनकी अवधारणा है उसके संबंध में विचार में कौन सा सत्य है और कौन सा सत्य नहीं है, तो इसके बारे में हम बताना था। तो रूसो ने सबसे पहले जनरल विल की अवधारणा के बारे में अपने राजनीतिक अर्थव्यवस्था में व्याख्यान में लिखा। तो ये बात तो सही है, उन्होंने जो अपना जनरल विल का आइडिया दिया था वो उन्होंने राजनीतिक अर्थव्यवस्था के व्याख्यान में लिखा था। वह जोर देकर कहते हैं कि जनरल विल की व्यापकता संख्या की बात नहीं है जितनी की आंतरिक गुणवत्ता की अच्छाई की है, तो ये बात भी उन्होंने कही है। जनरल विल को संप्रभु और व्यक्तियों को जनरल विल में सहभागी बनाकर रूसो ने स्वतंत्रता के साथ अधिकार को समेट लिया, तो ये बात भी इनसे, इनसे संबंधित है, इनके जनरल विल के आइडिया से। उन्होंने जोर देकर कहा कि जनरल विल हमेशा जनता की भलाई के लिए होती है और सभी की इच्छा से अलग होती है, तो ये बात भी उन्होंने कही थी। तो इसका फोर्थ एक दो तीन चारों सही था, तो ये जनरल विल से देख लें आप, क्योंकि रूसो का जनरल विल का आइडिया बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसका चारों सही था। निम्नलिखित में से किसने बैंथम के पैनोप्टिकल को शक्ति की एक नई तकनीक के रूप में श्रेय दिया? तो पैनोप्टिकल जो का जो मॉडल था वो बैंथम से रिलेटेड था। उन्होंने एक जेल अधीक्षक के संदर्भ में बताया था कि वो बीच में रहता है और वो चारों तरफ सबकी निगरानी रखता है, वो उनका पैनोप्टिकल मॉडल था बैंथम का। इसको शक्ति की अवधारणा के रूप में किसने परिवर्तित किया या उनको देने का श्रेय जाता है? तो ये जाता है माइकल फूको। माइकल फूको आप जानते हैं, उन्होंने पोस्ट मॉडलिस्ट थिंकर है ये, और उन्होंने पावर के ऊपर बहुत कार्य किया है। नॉलेज is power इनकी इनकी जो फेमस कोटेशन भी है, तो इन्हीं से संबंध में था कि बैंथम के पैनोप्टिकल को शक्ति की नई तकनीक के रूप में किसने श्रेय दिया है, तो ये श्रेय देने का कार्य जाता है माइकल फूको। माइकल फूको ने ये बात कही थी, तो इसका फर्स्ट ऑप्शन सही था। निम्नलिखित में से कौन सी स्वतंत्रता उन विशेष स्वतंत्रताओं में से एक नहीं है जो जे एस मिल ने अपनी पुस्तक ऑन लिबर्टी में वकालत की है? तो इसमें से बताना था कि कौन सी उनकी जो, ये भी आप याद रखें, जो उन्होंने अपना स्वतंत्रता का आइडिया दिया है, एक जो फ्रीडम का उन्होंने आइडिया दिया है वो किसमें पुस्तक में दिया है, ऑन लिबर्टी। ये सीधा क्वेश्चन भी कई बार पूछ लेते हैं कि उनका स्वतंत्रता का जो आइडिया है जे एस मिल का वो किस पुस्तक में है, तो ऑन लिबर्टी है, मिलाने में आ सकता है, तो इसको भी आप याद रखें। तो इनमें से संबंधित नहीं था, तो निजी संपत्ति की बात उन्होंने नहीं की है, ना ही इसे अर्जित करने की बात उन्होंने कही है, तो इनसे संबंधित नहीं था। बाकी उन्होंने विचारों की अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, कार्य की स्वतंत्रता और सहचर्यों की स्वतंत्रता की बात कही है। उन्होंने जो अपना ऑन लिबर्टी में जो स्वतंत्रता का आइडिया था उसके अंदर उन्होंने दो बार दो बार में इसको बताया था कि एक सेल्फ रिगार्डिंग होगा और एक अदर रिगार्डिंग होगा। इस संदर्भ में उन्होंने स्वतंत्रता की अवधारणा प्रस्तुत की थी। उन्होंने विचारों की अभिव्यक्ति की बात करी है, कार्य की स्वतंत्रता की बात करी है और सहचर्य की स्वतंत्रता, सहचरों की स्वतंत्रता की बात करी है। तो इसका फोर्थ ऑप्शन जो था वो इससे वकालत नहीं करी है, तो इसका फोर्थ सही था। मार्क्सवादी द्वंद्वात्मक भौतिकवाद के तीन आयाम हैं, निम्नलिखित में से उनमें से एक नहीं है। तो ये जो नहीं है इसके अंदर ये फोर्थ नहीं है, बाकी जो उनके द्वंद्वात्मक आधार हैं जो उन्होंने बताए हैं तीन आयाम, उसके अंदर मात्रा की गुणवत्ता में परिवर्तन का नियम उन्होंने बताया है, जिसमें जिसका अर्थ है मात्रात्मक परिवर्तन और गुणात्मक क्रांति स्थिति की ओर ले जा ले जा सकते हैं, तो ये उन्होंने बात करी है। विरोधों की एकता की बात करी है उन्होंने, सिंथेसिस और एंटीथेसिस की जो आइडिया दी उन्होंने, थीसिस एंटीथेसिस, इसकी भी बात करी। लेकिन जो उन्होंने सामग्री और आदर्श समान है और एकता का गठन करना, ये बात उन्होंने नहीं करी है। बाकी ये तीनों बात उन्होंने कही है। तो इस पर पूछा था कौन सा नहीं है, तो इसका फोर्थ ऑप्शन नहीं था।
अगला क्वेश्चन था, ये असर्शन और रीजनिंग से संबंधित था, तो आइए इसको देख लेते हैं। अपनी पुस्तक सोशलिज्म यूटो, यूटोपियन एंड साइंटिफिक में एंजल्स ने भौतिकवादी ऐतिहासिक भौतिकवाद के एक सिद्धांत के रूप में परिभाषित किया है, जो मानता है कि मानव विकास के पूरे पाठ्यक्रम को निर्धारित करने वाला अंतिम कारण समाज का आर्थिक विकास है। तो ये बात उन्होंने करी है कि ये जो ऐतिहासिक भौतिकवाद है वो मानव जो विकास हुआ है उसको निर्धारित करने का एक आर्थिक विकास का कारक है। तो उन्होंने बात करी है एंजल्स ने, और इनकी पुस्तक को भी याद रखें आप, ये पूछ लेते हैं कई बार मैचिंग के अंदर, यूटोपिया एंड साइंटिफिक उनकी पुस्तक जो है। और सेकंड था इसका रीज़न, मानव इतिहास के पूरे पाठ्यक्रम को उत्पादन और विनिमय के तरीके में होने वाले परिवर्तन के संदर्भ में समझाया गया। तो ये बात भी उन्होंने कही है, तो इसका ए और आर दोनों सही था और आर की सही व्याख्या है। तो आप देख सकते हैं इसका एक लेवल है, थोड़ा कठिन पेपर है ये, शुरुआत के थोड़े कठिन क्वेश्चन है, तो अच्छा है ये। निम्नलिखित में से किस भारतीय राजनीतिक विचारक ने समाजवाद का सार उत्पादन के साधनों की स्थिति में नियंत्रण में निहित है? तो ये बात करी थी जवाहरलाल नेहरू जी ने। जवाहरलाल नेहरू ने बताया था जो समाजवाद का जो सार है, जो बेसिक कॉन्सेप्ट है समाजवाद का, वो जो उत्पादन के साधन किसी समाज के अंदर किस प्रकार के उत्पादन हो रहे हैं उससे हम समाजवाद के सार को समझ सकते हैं। तो ये बात करी थी डॉक्टर जवाहरलाल नेहरू जी ने ये बात करी थी, तो इसका सी ऑप्शन सही था। 1936 में बी आर अंबेडकर ने बम्बे प्रांत में सत्रह सीटों पर चुनाव लड़ने के लिए एक राजनीतिक दल का गठन किया। राजनीतिक दल का क्या नाम था? तो आप बी आर अंबेडकर जी को आप पढ़ के जाएं एग्जाम के अंदर, कभी भी देने जा रहे हैं एग्जाम, तो उनसे रिलेटेड उनकी किताबों का क्रोनोलॉजिकल सजाना, उनके आंदोलन कैसे हुए थे, उनकी पार्टियों का क्या नाम था, उनको आप जरूर देख के जाएँ। मैंने जितने भी पेपर देखे कहीं ना कहीं अंबेडकर जी से क्वेश्चन आते ही हैं, तो आप इनको हल्के में ना लें, बिल्कुल पढ़ के जाएँ अच्छी तरीके से, इनसे आपको क्वेश्चन कहीं ना कहीं एग्जाम के अंदर हंड्रेड एंड टेन परसेंट मिलता ही है। तो जो उन्होंने इसका जो छत्तीसवां छत्तीस में पार्टी बनाई थी, इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी उन्होंने बनाई थी, जिन्होंने सत्रह सीटों पे चुनाव लड़ा था बम्बे प्रांत के अंदर, तो इसका फर्स्ट ऑप्शन सही था। ये भी अंबेडकर जी से रिलेटेड क्वेश्चन था। निम्नलिखित में से किस तरीके से अंबेडकर, बी आर अंबेडकर जी ने मार्क्सवाद की निंदा की? तो मार्क्सवाद की जो उन्होंने निंदा करी है वो दो आधार पर की थी। उन्होंने पहला, पहली बात करी थी कि उन्होंने सत्ता हथियाने के साधन के रूप में हिंसा की रणनीति निंदा की और एक अच्छे समाज के निर्माण में दृढ़ जन कार्रवाई का आह्वान किया। तो उन्होंने जो आ, मार्क्सवाद जो हिंसा की बात करता है उसकी उन्होंने आलोचना करी है और अच्छे समाज के दृढ़ दृढ़ संकल्प या जन कार्रवाई की उन्होंने आह्वान किया है, यानी जन कार्रवाई के द्वारा ही अच्छे समाज की संकल्पना को प्रस्तुत किया है। उन्होंने तर्क दिया है कि इतिहास की आर्थिक व्याख्या जो राजनीतिक और वैचारिक संस्थानों द्वारा निभाई जाने वाली महत्वपूर्ण भूमिका और राज्य राज्य के विलुप्त होने की अवधारणा को स्वीकार नहीं करती। तो ये बात उन्होंने कही है, तो इसका फर्स्ट और सेकंड सही था। मार्क्सवाद के संदर्भ में उन्होंने निंदा करी है, तो फर्स्ट और सेकंड इसका सही था। ये मार्क उनकी पुस्तकें थी, तो उनको मैचिंग करना था कि कौन सी पुस्तकें कब आई हैं अंबेडकर जी की पुस्तकें। तो एनिहिलेशन ऑफ कास्ट बहुत इंपॉर्टेंट पुस्तक है ये, इनकी जो ये पुस्तक आई है उन्नीस सौ छत्तीस के अंदर आई है। द प्रॉब्लम ऑफ रुपीज़, इन्होंने इसके ऊपर उन्होंने पीएचडी करी थी, तो ये उन्नीस सौ तेईस के अंदर आई है। What Congress and Gandhi have done to untouchable, तो ये आई है उन्नीस सौ पैंतालीस के अंदर। और who are Shudras, तो ये आई है उन्नीस सौ छियालीस के अंदर। तो इन सबको आप लिख लें कॉपी के अंदर, और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अंबेडकर जी से रिलेटेड।
अंबेडकर ने सामुदायिक बंधन को बनाए रखने के लिए निम्नलिखित में से किसका सुझाव दिया? तो सामुदायिक बंधन को बनाने के लिए जो उन्होंने अपनी पुस्तक एनालिएशन ऑफ कास्ट के अंदर ये बात करी थी उन्होंने, तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि इस, किसमें बात करी है, तो एनालिएशन कास्ट में करी उन्होंने बात करी थी। अंतर्जातीय विवाह का सुझाव दिया था, अंतर्जा-, अंतर्जातीय भोज की बात करी थी उन्होंने, और वर्ण आश्रम की रक्षा करने वाले शास्त्र जो हैं, जो बात, जो शास्त्र जो वर्ण व्यवस्था को बनाए रखते हैं उनको त्याग करना और उनको न्याय संगत ना मानना, तो ये तीनों बात उन्होंने करी थी। तो इसका थर्ड ऑप्शन सही था। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, एग्जाम में कई बार ये अच्छा क्वेश्चन रिपीट हो सकता है ये। सोलहवां क्वेश्चन है, रक्त कोरबी और मुक्त धारा निम्नलिखित भारतीयों में किसकी कृतियां हैं? तो ये अच्छा क्वेश्चन था, ये रविंद्रनाथ टैगोर जी ने लिखी है ये पुस्तकें, तो इसका फोर्थ ऑप्शन सही था। अरविंदो जी का आप जानते हैं, लाइफ डिवाइन इनका जो है, सावित्री, सावित्री एलिजेंट, इनकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बुक है, ये आती रहती है एग्जाम के अंदर। एम एन रॉय जिन्होंने सबसे पहले भारत के अंदर संविधान सभा की मांग करी थी। स्वामी विवेकानंद जी काफ़ी इंपॉर्टेंट थिंकर है, रामकृष्ण आश्रम की स्थापना उन्होंने करी है। तो ये सारे थिंकर बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन जो इसका सही आंसर था रक्त कोरबी और मुक्तधारा, तो ये जुड़े हुए रविंद्रनाथ टैगोर जी। सत्रहवां क्वेश्चन था, निम्नलिखित में से किसने लाला लाजपत राय को समाजवाद के प्रति सहानुभूति रखने वाला एक बुर्जुआ राजनीतिक कहा? तो ये कहा है एम एन रॉय ने। एम एन रॉय जी ने ये बात करी कि जो समाजवाद के प्रति एक सहानुभूति रखने वाले बुर्जुआ राजनीतिज्ञ है, तो ये लाला लाजपत राय के संदर्भ में एम एन रॉय जी ने ये बात करी थी। निम्नलिखित में से कौन एक विज्ञान के रूप में राजनीतिक सिद्धांत का प्रस्तावक नहीं है? तो ये प्रस्तावक नहीं है, लियो स्ट्रॉस इसके प्रस्तावक राजनीतिक विज्ञान के संदर्भ में, राजनीतिक सिद्धांत के संदर्भ में नहीं है। ये राजनीतिक सिद्धांत शास्त्र शास्त्रीय राजनीतिक सिद्धांत निम्नलिखित में से किसके किससे मिलकर बना है? तो शास्त्रीय जो राजनीतिक सिद्धांत है वो किससे मिलकर बना है, तो इसके अंदर बताना था। तो ये तीनों ही है, इसके अंदर ये तीनों चीज़ें जो कही गई हैं इन तीनों से ही मिलकर वो राजनीतिक शास्त्रीय सिद्धांत बना है। तो इसका आप पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं, तो ये तीनों इसके सही हैं। बीसवां क्वेश्चन था, ये स्टेटमेंट से रिलेटेड था। प्लेटो ने प्लेटो के लिए राज्य संबंध की एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें प्रत्येक व्यक्ति अपना व्यवसाय करता है तथा जहां राज्य का कार्य ऐसे संबंधों को बनाए रखना अथवा बन, बढ़ावा देना है। तो प्लेटो ने बात जो कही है राज्य के संदर्भ में, प्लेटो एक बार मैं फिर पढ़ देता हूँ। प्लेटो ने प्लेटो के लिए राज्य संबंधों की एक ऐसी व्यवस्था है, तो राज्य संबंधों की एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें प्रत्येक व्यक्ति अपना व्यवसाय करता है तथा जहां राज्य का कार्य ऐसे संबंधों को बनाए रखना तथा बढ़ावा देना है। इसके अलावा प्लेटो ने जोर देकर कहा है कि लोगों को पूर्णतः जीवन जीने में मदद करना सरकार का काम है। तो ये दोनों बात सही है, लेकिन इसकी व्याख्या ये नहीं कर रहा है, तो इसका सेकेंड ऑप्शन सही था। तो ये आप देख सकते हैं DSSSB के अंदर पार्ट वाइज आते हैं, बीस, बीस क्वेश्चन करके फिर बीस क्वेश्चन करके ऐसे आते हैं। तो ये सेकंड डिसिप्लिन इसका शुरू हो गया, सेकंड पार्ट शुरू हो गया है, तो सेकंड पार्ट इसका डिस्कस करते हैं। तो निम्नलिखित में से कौन मानव कौन निम्नलिखित में से कौन अधिकारों के निर्देशा निर्देशात्मक सिद्धांत का सबसे अच्छा वर्णन है? तो सबसे अच्छा वर्णन जो निर्देशात्मक सिद्धांत का है वो ये है कि यह राज्य को लंबी ऐतिहासिक प्रक्रिया के उत्पादक के रूप में मानता है। तो ये बात इसका सही है कि राज्य जो अधिकार है निर्देशात्मक सिद्धांत के तौर में राज्य को एक लंबी ऐतिहासिक प्रक्रिया के तौर पर समझता है, तो इसका पहला ऑप्शन सही था।
निम्नलिखित में से किसने स्वतंत्र होने को दूसरे द्वारा हस्तक्षेप ना किए जाने के रूप में परिभाषित किया? तो यह आप देख सकते हैं, इसको याद कर लें कि स्वतंत्र होना क्या है कि दूसरे के हस्तक्षेप ना करना। ये बात करिए इजिया बर्लिन ने। इजिया बर्लिन ने अपना जो कॉन्सेप्ट दिया है वो नकारात्मक और सकारात्मक स्वतंत्रता के संदर्भ में दिया है, तो ये भी आप याद रखें। जे एस मिल की ऑन लिबर्टी हमने ऊपर देखी थी, जर्मन जर्मी बैंथम जो यूटिलिटेरियन थिंकर है, तो जो इसका सही आंसर था दूसरे के द्वारा हस्तक्षेप ना किया जाना, तो ये बात करिए इजिया बर्लिन ने। नकारात्मक स्वतंत्रता की रक्षा के लिए इजिया बर्लिन निम्नलिखित में से कौन सा तर्क देते हैं? तो आप जानते हैं नकारात्मक स्वतंत्रता के बहुत बड़े प्रवक्तक हैं। तो बर्लिन ने तर्क दिया कि स्वतंत्रता अपने सकारात्मक अर्थों में मुख्य रूप से नियंत्रण के क्षेत्र से संबंधित है, इसके स्रोत से नहीं। तो ये इन्होंने बात करी है नकारात्मक स्वतंत्रता के संदर्भ में कि जो आ, जो स्वतंत्रता है अपने नकारात्मक अर्थों में मुख्य रूप से नियंत्रण के क्षेत्र से संबंधित है और इसके स्रोत से नहीं। तो ये पहला ऑप्शन इसका सही था। और ये स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन था, निम्न कथनों पर विचार किए, लॉर्ड एक्टन से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है, तो इसको देख लेते हैं हम। लॉर्ड एक्टन और एलेक्स डी टॉकविले ने जोर देकर कहा है कि समानता स्वतंत्रता विरोधी है। तो ये क्वेश्चन अभी यूजीसी नेट के एग्जाम में भी आया था, आपने देखा ही था इसको कि किसने कहा है कि स्वतंत्रता और समानता एक दूसरे के विरोधी है, तो ये डी टॉकविले इसके अंदर आया था, तो ये याद रखें आप, इसको लिख लें कॉपी के अंदर। तो इसका पहला ऑप्शन सही था। कानून के शासन का मतलब है कानून संप्रभु है और कोई भी व्यक्ति चाहे वह कितना भी महान हो, ऐसा सोचता हो, स्वयं को कानून से ऊपर पोषित नहीं कर सकता, क्योंकि यह मन, मनमानी शासन के समान होगा। तो ये बात सही है, जो कानून का शासन होता है लॉ इक्वल टू ऑल, यानी सबके लिए एक प्रकार से बराबर होता है, कोई इसके अंदर महान नहीं होता और कोई ये सोचे कि मैं कानून से ऊपर हूँ, तो ऐसी अवधारणा कानून के शासन में नहीं होती है। तो ये बात भी सही है। मार्क्सवाद परंपरा में यह दावा किया जाता है कि सभी मनुष्य को अभ्यास द्वारा परिभाषित किया जाता है, अर्थात सभी मनुष्य जान जानकार, जागरूक और व्यवहारिक एजेंट हैं। तो ये बात इन्होंने ये करते हैं मार्क्सवादी। सकारात्मक समानता विशेष विशेषाधिकार की समाप्ति से जुड़ी हुई है, तो जबकि नकारात्मक स्वतंत्र समानता का अर्थ अवसरों की उपलब्धता है, तो ये बात नहीं है नकारात्मक स्वतंत्रता के अंदर, समानता के अंदर माफ कीजिएगा, तो ये गलत था, बाकी ये तीनों सही थे। तो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड इसका ऑप्शन सही था। ये टी एच ग्रीन से रिलेटेड था। निम्नलिखित में से कौन सा न्याय के सामाजिक सिद्धांत के प्रवर्तक हैं? तो न्याय के सामाजिक सिद्धांत आप जानते ही हैं, जिन्होंने ए थ्योरी ऑफ जस्टिस के अंदर जॉन रॉल्स ने जो सिद्धांत दिया है वो न्याय के सामाजिक सिद्धांत कहीं ना कहीं जुड़ा हुआ है, तो ये जुड़ा हुआ है जॉन रॉल्स के साथ, तो इसका सेकंड ऑप्शन सही था। अपनी आलोचना और उपयोगितावाद के विकल्प में जॉन रॉल्स निम्नलिखित में से किससे प्रेरणा लेते हैं? तो वो प्रेरणा लेते हैं इमैनुअल कांट। ये क्वेश्चन अभी रिपीट भी हुआ था, ये क्वेश्चन भी आया था यूजीसी नेट के अंदर। उन्होंने कहाँ से प्रेरणा ली है इमैनुअल कांट से कि हर इंसान की स्वतंत्रता और समानता नैतिक विचार से हैं। तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसको देख लें, रिपीट हो सकता है ये कि जॉन रॉल्स ने अपनी जो न्याय उपयोगितावाद के विकल्प के तौर पर जो न्याय की उपयोग अपनी जो उपयोगितावाद उपयोगितावाद की जो आलोचना के विकल्प के तौर पर जो उन्होंने प्रस्तुत किया है वो किससे प्रेरणा ली है उन्होंने? तो प्रेरणा ली है उन्होंने इमैनुअल कांट से लिए कि हर हर इंसान स्वतंत्र और समानता नैतिक विचार से है। तो इसका फर्स्ट ऑप्शन सही था।
रॉबर्ट नोजिक की न्याय की उदारवादी अवधारणा निम्नलिखित में से किसका बचाव है? तो ये बचाव है, यह मुक्त बाजार पूंजीवाद की रक्षा है, तो ये इसका बचाव करती है, तो पहला ऑप्शन इसका सही था। ये स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन था, ये इसको देख लेते हैं। संसाधन जुटाने के सिद्धांत रिसोर्स मोबिलाइजेशन थ्योरी के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है? तो इसके सत, इसके संदर्भ में जो सत्य है संसाधन जुटाने के सिद्धांत के संदर्भ में, यह तर्कसंगत विकल्प सिद्धांत रैशनल चॉइस थ्योरी का परिणाम है, तो ये बात सही है। यह सिद्धांत यह सिद्धांत दिखाने के लिए कथित तौर पर कहा गया है, कहा गया कहा कि एक आंदोलन की सफलता उपयोग के लिए उपलब्धता संसाधनों पर निर्भर करती है, तो ये संसाधनों पर जो निर्भर करती है उसकी सफलता आंदोलन की, तो ये बात भी सही है, तो थर्ड भी सही है। यह इस धारणा पर आधारित है कि व्यक्तियों के कार्य को यथाचित यानी रैंडमली रूप से प्रेरित किया जाता है, ना कि वरीयता से, तो ये बात नहीं है। बाकी फर्स्ट और सेकंड है इसके अंदर रैशनल चॉइस थ्योरी के अंदर, तो इसका थर्ड ऑप्शन फोर्थ ऑप्शन सही था, पहला और थर्ड इसके अंदर सही है। ये दलीय व्यवस्था से क्वेश्चन था। भारत में दलीय राजनीतिक दलों और दलीय व्यवस्था के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य नहीं, सही नहीं है? तो भारत में स्वतंत्र पार्टी प्रणाली स्वतंत्रता के बाद राज्य स्तर पर उभरी और विकसित हुई, तो ये बात सही है। राजनीतिक दल उन्नीस सौ सड़सठ के बाद प्रकृति में पूंजी प्रकृति में पूंजीवादी हैं, तो ये बात तो नहीं है, क्योंकि भारत में विभिन्न प्रकार की पार्टियां पाई जाती है, पूंजीवाद को हम विशेष तौर पर जोड़ नहीं सकते इसके साथ, राजनीतिक दल के साथ, तो ये गलत है। उन्नीस सौ सड़सठ से पहले भारत में पार्टी प्रणाली कांग्रेस का प्रभुत्व के रूप में थी, तो ये बात तो सही है। उन्नीस सौ सड़सठ से पहले रजनी कोठारी ने भी अपना आइडिया दिया है कांग्रेस सिस्टम के संदर्भ में, और पार्टी पॉलिसी पार्टी प्रभुत्व के ऊपर भी उन्होंने काम किया रजनी कोठारी ने, तो उन्होंने भी ये बात कही है। राष्ट्रीय स्तर पर दलीय व्यवस्था एक दलीय प्रभुत्व वाली व्यवस्था से बहुदलीय वाली व्यवस्था में बदल गई, तो ये बात सही है, जिसमें सही नहीं था सेकंड इसका सही नहीं था। तीसरा क्वेश्चन है, All India Schedule Caste Federation AISFA was form in which year? तो ये फॉर्म हुआ है उन्नीस सौ बयालीस के अंदर। तो ये क्वेश्चन इकतीसवें नंबर क्वेश्चन था। The book Hindu Society and Cross Road was written by, तो ये एक लिखी है के एम पनिकर ने, तो इसको हम सिर्फ याद कर सकते हैं और कुछ नहीं कर सकते। Hindu Society and at Cross Road, तो ये किसने लिखी है? तो ये के एम पेडिकर ने लिखी है, तो ये भी आप याद रखें। ये ज्योतिबा फुले की पुस्तक भी बहुत ज़्यादा आती है, इनकी पुस्तक को आप याद रखें। गुलामगिरी इनकी पुस्तक है, काफ़ी एग्जाम में रिपीटेड पूछी गई है, तो ये भी आप याद रखें इनकी पुस्तक को भी। ये क्वेश्चन था एक सौ बत्तीसवां नंबर, एल आई रुडोल्फ और एस एच रुडोल्फ द्वारा भारत में राजनीति के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो कौन सा कथन कथन सत्य नहीं उन्होंने बात करी है। भारत में राजनीति एक वर्गीय राजनीति है, तो इन्होंने बात करी है। भारत की राजनीति मध्यम मार्गी राजनीति, ये बात भी उन्होंने कही है। लेकिन जो ये थर्ड है, इन्होंने ये बात नहीं की कि एक पूंजीवादी राज्य के रूप में भारतीय राज्य में सार्वजनिक क्षेत्र और राज्य नियोजन की खोज पूंजीवाहन का आह्वान है, तो ये बात उन्होंने नहीं कही है। बाकी ये तीनों बात उन्होंने कही कि राज्य एक स्वायत्त निकाय के रूप में श्रम और पूंजी के बीच बातचीत करता है, ये बात कही है। मध्यम मार्ग की बात कही है, वर्गीय राजनीति की बात उन्होंने करी है, तो ये बात उन्होंने नहीं कही है कि पूंजीवादी का आह्वान करता है भारतीय राजनीतिक राज्य राज्य सार्वजनिक क्षेत्र में, तो ये बात नहीं कही है। बाकी उन्होंने ये सारी बात कही है।
स्टेट अगेंस्ट द पीपल लेख, तो ये बहुत अच्छा लेख है, ये पूछा गया है, रिपीटेड क्वेश्चन है ये, स्टेट अगेंस्ट पीपल ये किसने लिखा है, तो ये रजनी कोठारी जी ने लिखा है। तो ये एग्जाम में काफ़ी रिपीटेड क्वेश्चन भी आते हैं, तो देख सकते हैं आप। उन्नीस सौ चौहत्तर का एक सामाजिक राजनीतिक आंदोलन नव पूर्ण नव निर्माण आंदोलन भारत के किस राज्य में आयोजित है, तो ये गुजरात था। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कई एग्जाम में पूछा गया, रिपीटेड है ये भी आप देख सकते हैं। तो ये गुजरात से संबंधित था। निम्नलिखित में से कौन सामाजिक आंदोलन का घटक नहीं है, तो कौन सामाजिक आंदोलन घटक घटक नहीं है, तो शिक्षा नहीं है। बाकी उद्देश्य, विचारधारा और कार्यक्रम आप शिक्षा देख सकते हैं, तो अलग संदर्भ में ही हो गया। तो ये सामाजिक आंदोलन का जो घटक नहीं है वो शिक्षा नहीं है, बाकी ये तीनों इसके घटक है सामाजिक आंदोलन के। कहावत वर्ग वर्चस्व कभी भी विशुद्ध रूप से आर्थिक या विशुद्ध रूप से सांस्कृतिक नहीं हो सकता, किसके द्वारा कहा गया है, तो ये बात कही गई रॉल्फ मिलीबैंड। रॉल्फ मिलीबैंड ने बात की कि जो वर्ग वर्चस्व होता है कभी भी विशुद्ध रूप से आर्थिक या विशुद्ध रूप से सांस्कृतिक नहीं हो सकता है। तो ये बात करी थी रॉल्फ मिलीबैंड के द्वारा ये बात करी गई है। निम्नलिखित में से किसने राजनीतिक संस्था उपकरण के रूप में सरकार की संसदीय स्वरूप लोगों के ठोस लोकतांत्रिक अधिकारों को जारी रखने या उनका विस्तार करने के लिए अपर्याप्त साबित हो, हुआ? तो ये क्वेश्चन को ऐसे याद रट्टा मार सकते हैं और कुछ नहीं कर सकते हैं, किसने क्या कहा है। तो ये एस आर देसाई ने बात कही है, तो इसको सिर्फ हम रट्टा मार के आगे बढ़ सकते हैं, हंस के आगे बढ़ सकते हैं और कुछ नहीं। सापेक्ष अभाव सिद्धांत, सापेक्ष अभाव सिद्धांत, रिलेटिव डेप्रिवेशन थ्योरी, ये कभी ये एग्जाम में काफ़ी एग्जाम से देख रहा हूँ मैं आ रही है, इसमें कौन सा सही नहीं है बताना था। तो सापेक्ष जो सिद्धांत है ये बात करता है सापेक्ष अभाव की सक्रियों सक्रिय सक्रिय सक्रियों और उनकी मूल्य अपेक्षाओं को उनके पर्यावरण की स्पष्ट मूल्य क्षमताओं के बीच विसंगत विसंगति की धारण धारण के रूप में परिभाषित किया गया है। तो ये बात करता है सापेक्ष अभावों की सक्रियकों की उनकी मूल्य अपेक्षाओं और उनके पर्यावरण की स्पष्ट मूल्य क्षमताओं के बीच विसंगति की धारणा के रूप में परिभाषित किया गया है। तो ये बात करता है वो विरोधों विरोध आंदोलनों के लिए सापेक्ष अभाव एक आवश्यक लेकिन पर्याप्त शर्त है। तो ये शर्त नहीं है, तो ये बात भी करता है वो, लेकिन जो सेकंड है इसकी बात ये नहीं करता है, तो यही इसका सही नहीं था। तो सापेक्ष अभाव मॉडल उसी स्थिति का वर्णन करता है जहाँ अपेक्षाएं स्थिर होती है लेकिन क्षमताओं की गिरावट आती है। तो मैं इसके बारे में ज़्यादा जानता नहीं हूँ, अगर आप जानते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स के बॉक्स के अंदर ज़रूर बताएं क्या है और ये किससे रिलेटेड थिंकर है, इसके क्या चीज़ इसके अंदर मेन मुख्य चीज़ें हैं, तो आप मुझे ज़रूर बताएं इसके बारे में। ज़्यादा मैं इसके बारे में जानता नहीं हूँ, तो आप अगर जानते हैं तो ज़रूर बताएं। उन एक सौ उनतालीसवां नंबर क्वेश्चन था, कावेरी जल विवाद भारत के किन दो राज्यों के बीच था? तो ये उस टाइम करंट अफेयर में चल रहा था, तो ये क्वेश्चन आ गया था। तो ये तमिलनाडु और कर्नाटक के बीच में चल रहा है, वैसे भी हमें पता होना चाहिए किसके बीच चल रहा है, तो ये तमिलनाडु और कर्नाटक के बीच में चल रहा है ये विवाद। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म घटना और उसके वर्ष के संदर्भ में सही सम्मिलित नहीं है? तो ये मंडल विवाद जो है ये इससे संबंधित नहीं है। बाकी गरीबी हटाओ का नारा जो उन्नीस सौ इकहत्तर में दिया गया था, लोकतंत्र बचाओ जो इमरजेंसी के बाद हुआ था उसके बाद बोफोर्स घोटाला नाइनटीन एटी नाइन के अंदर हुआ है, मंडल आयोग की सिफारिश जो आ, मंडल आयोग की जो बात की गई थी ये ओबीसी से रिलेटेड आयोग था, तो ये इससे जो इसका ईयर ये संबंधित नहीं था, बाकी ये तीनों संबंधित थे।
ये थर्ड इसका डिसिप्लिन शुरू हो गया है, तो इसको देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सम्मिलित नहीं है? तो ये फांसीवादी आंदोलन जो है ये वियतनाम से नहीं जुड़ा हुआ है, जर्मनी से जुड़ा हुआ है, तो ये सही नहीं था। बाकी इस्लामी आंदोलन मध्य पूर्व के साथ जुड़ा हुआ है, एशिया के साथ। नाजी आंदोलन जर्मनी के साथ जुड़ा हुआ है, तमिल तमिलियन आंदोलन श्रीलंका के साथ जुड़ा हुआ है। फांसीवाद जो जुड़ा हुआ है वो जर्मनी और मुसोलिनी के साथ जुड़ा हुआ है, तो उनके साथ जुड़ा हुआ है ये फांसीवादी आंदोलन। ये स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन था। सामाजिक आंदोलन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा परिभाषा सही है? तो सामाजिक आंदोलन के बारे में जो बात की गई है तीनों सही है, लेकिन आप जो क्वेश्चन आ रहे हो नव सामाजिक आंदोलन के संदर्भ में आ रहे हैं, आप उनको भी पढ़ के जाए नव सामाजिक आंदोलन, क्योंकि ये सामाजिक आंदोलन तो पुराना हो गया, तो नव सामाजिक आंदोलन चल रहे हैं जिसके अंदर हरित क्रांति की बात होती है, टेक्नोलॉजी के आधार पर क्रांति की बात होती है, तो वो चीज़ें ज़्यादा आ रही हैं क्वेश्चन के अंदर, तो उनको आप जरूर देख के जाएँ। तो न सामाजिक आंदोलन के संदर्भ में ये सभी बातें सही थी, तो इसका तीनों ऑप्शन सही था। निम्नलिखित में से कौन सा सामाजिक आंदोलन का सही महत्व सही महत्व है? तो सामाजिक आंदोलन का जो सही महत्व है वो है वर्तमान राजनीतिक शासन का विरोध करना, उस व्यवस्था को स्थापित करना जिसे आदर्श मानते हैं और समाज की समस्याओं को हल करने में सक्षम है। तो ये दोनों बात करते हैं, लेकिन कारखानों और उद्योगों का उत्पादन बढ़ाना आप देख सकते हैं ये इसकी बात नहीं करता है, तो इसका फर्स्ट ऑप्शन ही सही नहीं था, बाकी दोनों ऑप्शन सही थे। एक सौ चौवालीसवां नंबर क्वेश्चन है, सामाजिक आंदोलन के मार्क्सवादी दृष्टिकोण के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? तो जो समाजवादी सामाजिक मार्क्सवादी दृष्टिकोण के संदर्भ में जो है, सामाजिक आंदोलन के संदर्भ मार्क्सवादी दृष्टिकोण के संदर्भ में सही है वो संघर्ष और सामाजिक आंदोलन का केंद्रीय मूल्य है। संघर्ष जो है सामाजिक आंदोलन सामाजिक आंदोलन का केंद्रीय मूल्य है, ये बात करता है मार्क्सवाद, और ये बाकी ये तीनों बात नहीं करता है, तो इसका फर्स्ट ऑप्शन ही सही था। एक सौ पैंतालीसवां क्वेश्चन है, गांधी की पद्धति संवादात्मक प्रतिरोध कौन कहता है? तो ये संवादात्मक प्रतिरोध की बात जो करते हैं वो डेविड हेर्डीमैन, इन्होंने बात करी है गांधी जी की पद्धति के बारे में। राजेंद्र सिंह द्वारा संसाधन जुटाने के सिद्धांत के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? तो उन्होंने जो बात कही है संसाधन जुटाने के संदर्भ में सामाजिक आंदोलन को सामूहिक कार्रवाई के संघर्ष के मॉडल के रूप में समझाना चाहिए, तो ये बात उन्होंने कही है। संस्थागत और गैर संस्थागत सामूहिक कार्यों दोनों में संस्थागत सत्ता स्थापित सत्ता सम, माफ कीजिएगा सत्ता संबंधी प्रणाली में निर्मित हितों के टकराव होते हैं, तो ये बात उन्होंने कही है। सामाजिक आंदोलन में प्रतिस्पर्धी समूह द्वारा हितों की तर्कसंगत खोज शामिल है, तो ये बात भी है, तो तीनों इसका सही था। किस वर्ष यूरोपीय परिषद गठित हुई? तो ये उन्नीस सौ उनचास के अंदर यूरोपीय परिषद गठित हुई थी, तो इसका फर्स्ट ऑप्शन सही था। ये निम्नलिखित में से कौन सा आंदोलन पर्यावरण से संबंधित नहीं है? तो आप जानते हैं चिपको आंदोलन है, अप्पिको आंदोलन है, नर्मदा बचाओ आंदोलन है, लेकिन जो नव मूल्य माफ कीजिएगा उन्मूलनवादी आंदोलन, उन्मूलनवादी आंदोलन जो जिसे हम कहते हैं एब एब्लोइस्ट एब्लोइस्ट में एब्लोइश करना किसी चीज़ को यानी ख़त्म करना किसी चीज़ को, यह आंदोलन आंदोलन पर्यावरण से संबंधित तो नहीं है। एब्लोइश एब्लोइश्ड मूवमेंट तो ये इससे संबंधित नहीं है। उन्मूलनवादी आंदोलन जो है वो पर्यावरण से संबंधित नहीं है। बाकी ये जो तीनों हैं ये पर्यावरण आंदोलन से संबंधित हैं। तो ऐसे क्वेश्चन आते ही हैं। ये उनचासवां क्वेश्चन था, इसको ड्रॉप कर दिया गया था, तो इसको मैं स्किप कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं इसको। तो पचासवां क्वेश्चन था, ये असर्शन और रीजनिंग से संबंधित था। लोकतंत्र में लोक सेवा को लोकतंत्र की जरूरत को पूरा करने के लिए अपने व्यवहार और कार्य की शैली को संशोधित करना पड़ता है। लोकतंत्र में लोक सेवा को लोकतंत्र की जरूरत को पूरा करने के लिए अपने व्यवहार और कार्य की शैली को संशोधित करना पड़ता है। तो ये बात तो सही है कि लोकतंत्र के अंदर अगर किसी को आप कार्य करना है, अपनी शैली को संशोधित करना ही पड़ता है। तो एक रिजिड होकर एकदम कठोरता से साथ हम किसी शासन को चला नहीं सकते लोकतंत्र के अंदर, तो ये बात तो सही है। देशव्यापी आधार पर पंचायती राज संस्थानों देशव्यापी आधार पर पंचायती राज संस्थानों की स्थापना और इन पर नवस्थापित संस्थाओं को सिविल सेवा प्रणाली के कुछ पारंपरिक कार्यों का हस्तांतरण सिविल सेवा प्रणाली में एक नई नीति प्रवृत्ति का गठन करता है। तो ये बात भी सही है, तो दोनों सही है इसका। तो इसकी व्याख्या लेकिन ये नहीं कर रहा है, तो इसका सेकंड ऑप्शन सही था, ए और आर दोनों सही है लेकिन इसकी व्याख्या नहीं कर रहा है। तो इससे आगे के क्वेश्चन मैं अगली वीडियो के अंदर डिस्कस करूंगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये थोड़ा बहुत अच्छा लगा होगा। आपने मेरी वीडियो को देखा, इसके लिए तहे दिल से धन्यवाद। तो मैं कोशिश करूंगा कि इसको जो बच गए क्वेश्चन उसको अगली वीडियो के अंदर पार्ट्स में लाने की कोशिश करूं। इसके अंदर 200 क्वेश्चन है, तो मैं धीरे धीरे करके इसके करके इसके अंदर लेके आऊँगा वीडियो। तो thank you so much for watching my video.